नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। और अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ज्योतिष विज्ञान के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ज्योतिष विज्ञान के बारे में और जानेंगे ज्योतिष विज्ञान के अनुसार कुछ ऐसे महीनों के बारे में जिन महीनों को बहुत ही शुभ माना जाता है और कहा जाता है कि इन महीनों में जन्मे हुए लोग बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। जी हाँ, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ज्योतिष विज्ञान अपने आप में एक प्रमाणिक विज्ञान है। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार व्यक्ति का भूत, भविष्य और वर्तमान सब कुछ जाना जा सकता है। यूं तो पूरी दुनिया में ज्योतिष का उपयोग होता है, लेकिन भारत की ज्योतिष अपने आप में सबसे सटीक और उत्तम मानी जाती है। कहा जाता है कि भारत ज्योतिष के द्वारा किसी भी व्यक्ति का भविष्य एकदम सटीक और सही तरीके से जाना जा सकता है। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं उन महीनों के बारे में जिन महीनों को भारत ज्योतिष के अनुसार बहुत ही शुभ माना जाता है। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि सितंबर माह में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही धनवान, भाग्यशाली और बहुगुणी प्रतिभा के धनी होते हैं। जी हाँ, जिन लोगों का जन्म सितंबर माह में होता है ऐसे लोग अपने जीवन में बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। ऐसे लोगों का भाग्य सदैव साथ देता है। साथ ही साथ ऐसे लोगों के पास धन की भी कोई कमी नहीं होती। ऐसे लोग बहुगुणी प्रतिभा के धनी होते हैं, जिस कारण से ऐसे लोगों को अपने हर कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है और ऐसे लोग अपना जीवन सभी खुशियों और आनंद के साथ व्यतीत करते हैं। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार अप्रैल के महीने को बहुत शुभ माना जाता है। जैसा कि शायद आप सब लोग जानते हो, हिंदू नव वर्ष की शुरुआत भी अप्रैल के महीने से ही मानी जाती है। इसीलिए अप्रैल के महीने का महत्व अपने आप में और अधिक बढ़ जाता है। ज्योतिष विज्ञान के लोग ऐसा कहते हैं कि जिन लोगों का जन्म अप्रैल के महीने में होता है ऐसे लोग भाग्य के बहुत धनी होते हैं। यदि ऐसे लोग मिट्टी को भी छुएं तो वो चीज सोना बन जाती है। जी हाँ, ऐसे लोग जिस कार्य क्षेत्र में जाते हैं उस कार्य क्षेत्र में छा जाते हैं और उस कार्य क्षेत्र में उन लोगों को सफलता प्राप्त होती है। अप्रैल महीने में जन्म लेने वाले लोगों का भाग्य इतना प्रबल होता है कि इनके भाग्य से इनके परिवार पर आई हुई परेशानी भी अपने आप ही दूर हो जाती है। भाग्य के मामले में अप्रैल में जन्म लेने वाले लोग बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। ज्योतिष विज्ञान के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि जिन लोगों का जन्म फरवरी महीने में होता है ऐसे लोग भी अपने जीवन में बहुत भाग्यशाली होते हैं। ऐसे लोग जीवन में धनवान तो होते ही हैं, साथ ही साथ ऐसे लोग अपना संपूर्ण जीवन आनंद और सभी सुविधाओं के साथ व्यतीत करते हैं। यदि आपका जन्म फरवरी महीने में हुआ है तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन यदि आपका जन्म फरवरी महीने की 4, 12, 22 और 28 तारीख को हुआ है तो इस कारण से आपका भाग्य कई गुना बढ़ जाता है। ज्योतिष विज्ञान की महत्ता और उसकी उपयोगिता के कारण ज्योतिष विज्ञान का उपयोग भारत में सदियों से होता आ रहा है और आगे भी ऐसे ही होता रहेगा, क्योंकि ज्योतिष में कही गई बातें अपने आप में एकदम सटीक और सही मानी जाती है। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका जन्म इनमें से किस महीने में हुआ था। अपनी आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आप सब लोगों को अच्छी लगी होगी।